So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे NHPC लिमिटेड की। तो NHPC के साथ साथ टाटा को भी डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। साथ ही अगर आप चार्ट एनालिसिस सीखना चाहते हो तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट कर लो। NHPC की अगर हम बात करें तो स्टॉक ने हमें लास्ट ट्रेडिंग सीजन 81.40 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग दी और लास्ट ट्रेडिंग सीजन स्टॉक अगर देखोगे तो यहाँ पर डाटा शो नहीं हो रहा, बट दस रुपये के अराउंड तक की बढ़त हमें लास्ट ट्रेडिंग सीजन देखने को मिली। स्पेशल ट्रेडिंग सीजन कंडक्ट किया गया था यहाँ पर, तो उसी के हिसाब से हमें एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली। और वही अगर देखें जब से ऑप्स की न्यूज़ आई है तब से ही स्टॉक में एक के बाद एक पत्ते खुलते जा रहे हैं। यहाँ पर 6000 करोड़ के राउंड तक की बीट्स लगाई गई थी एफ I S की ओर से और बिल्कुल उन्होंने सिक्सटी एट रुपीज़ के लेवल पे स्टॉक को खरीदा। बट उसके बाद जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो किस प्राइस पे यहाँ पर ख़रीद रहे हैं, वो किस प्राइस पे उनकी ओर से एक बड़ा इन्वेस्टमेंट किया गया था, किस लेवल पे यहाँ पर एक बड़ी, यहाँ पर अगर देखें एक बड़ा पैसा आया है, तो वो पॉइंट भी यहाँ पर इम्पॉर्टेंट है। तो उस पॉइंट को भी हम यहाँ पर अब देखने वाले हैं। एक यहाँ पर एक रिपोर्ट आई है उसे हम देखने वाले हैं। तो स्टॉक में अगर आप देखोगे रिटर्न्स की अगर मैं बात करूँ तो रिटर्न्स शानदार रहे हैं। लास्ट ट्रेडिंग सीजन भी स्टॉक में अगर आप देखो सात रुपये पचास पैसे के अराउंड तक की तेज़ी देखने को, यहाँ पर पिछले पाँच दिनों की तेज़ी में बता रहा हूँ, एक महीने में सोलह रुपये शेयर बढ़ा है, छः महीने में इकतीस रुपये तक ये स्टॉक बढ़ा है और एक, एक साल की अगर बात करें तो अड़तीस रुपये। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बढ़त हमें देखने को मिल रही है, काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ा है शेयर। बट वही अगर आप देखोगे 1.4x beats NHPC ops और successful shows as retail investor subscribe for 3.8 crore shares. तो यहाँ पर अगर देखें ऑप्स जब से आया है उसके बाद यहाँ पर कई बड़े इन्वेस्टमेंट यहाँ पर हो रहे हैं NHPC में, बात ठीक है। और वही अगर देखिए जो यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर्स है, जो हम जैसे इन्वेस्टर्स हैं, उनकी ओर से लगभग यहाँ पर 3.8 करोड़ शेयर्स उठाए गए हैं। 3.8 करोड़ शेयर्स को यहाँ पर सब्सक्राइब किया गया है, जो काफ़ी हद तक इम्प्रेस करने वाला नंबर है, काफ़ी पॉजिटिव नंबर देखने को यहाँ पर मिल रहा है। और इनकी ओर से अगर देखें तो ये जो बीट्स लगाई गई है वो सत्तर रुपये के लेवल पे यहाँ पर लगाई है। उसके बाद तो एक चीज़ तो क्लियर हो जाती है कि रिटेल इन्वेस्टर्स भी यहाँ पर प्रॉफिट उन्होंने काफ़ी हद तक कमाया है। यहाँ पर जब गवर्नमेंट की ओर से ओप्स लाया गया था तब गवर्नमेंट ने कहा था कि यहाँ पर आप जिस लेवल पे हम ओप्स ला रहे हैं ऑफर फॉर सेल 66 रुपीज़ के लेवल पे, तो यहाँ पर शेयर सेल किए गए थे, गवर्नमेंट की ओर से स्टेक सेल किया गया था, तो उन्होंने कहा था कि इस प्राइस पे कोई नहीं खरीद पाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इसमें इन्वेस्टमेंट आया एफ I का सिक्सटी एट रुपीज़ के लेवल पे। फिर उसके बाद यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है कि जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं उनकी ओर से 3.8 करोड़ शेयर सब्सक्राइब किए गए सेवेंटी रुपीज़ के प्राइस पे। तो ये काफ़ी अच्छे नंबर यहाँ पर नज़र आ रहा है और इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि यहाँ पर कल के दिन, कल मंगलवार है, मार्केट खुलने वाला है। आज मार्केट बंद था क्योंकि महाराष्ट्र गवर्नमेंट की ओर से एक यहाँ पर छुट्टी का घोषित की गई है, छुट्टी घोषित की है उसी वजह से। और वही अगर देखें मार्केट कल और परसों ओपन रहेगा, फिर उसके बाद 26 जनवरी आने वाली है और उसके बाद अगर देखें 26 जनवरी, 27 और 28, तीन दिन मार्केट लगातार बंद होगा। तो मार्केट इस हफ्ते सिर्फ यहाँ पर अगर देखें कम से कम तीन दिन तक चलेगा, फिर उसके बाद तो मार्केट बंद ही है। तो तीन दिन के अंदर अंदर देखें तो इस स्टॉक में और एक बड़ी बढ़त हमें देखने को मिल सकती है। आने वाले टाइम में स्टॉक में और बड़े मोमेंटम आ सकता है क्योंकि स्टॉक में न्यूज़ भी पॉजिटिव है, रिटर्न्स भी अच्छे मिल रहे हैं। ओप्स के बाद तो स्टॉक में अगर आप देखो तो बैक टू बैक कई बड़े जो फर्म है, कई बड़े ब्रोकरेज फर्म्स की ओर से भी अगर देखें पॉजिटिव रेटिंग स्टॉक में दी जा रही है, खरीदारी के लिए यहाँ पर एडवाइस किया जा रहा है। काफ़ी लोगों की ओर से यही चीज़ यहाँ पर कही जा रही है। और वॉल्यूम भी अगर आप देखोगे, वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ रहा है। हर दिन यहाँ पर 28-28 करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिलता है। वॉल्यूम की अगर हम बात कर ले तो यहाँ पर अगर हम बात कर ले लास्ट ट्रेडिंग सीजन की, तो 28 करोड़ के अराउंड तक के शेयर्स यहाँ पर उठाए गए थे। 28 करोड़ का यहाँ पर हमें ट्रेड वैल्यू देखने को मिलता है, यानी 28 करोड़ शेयर्स यहाँ पर ट्रेड हुए हैं। और वही हम बात करें उससे एक दिन पहले की, तो तब भी सेम यही नंबर देखने को मिलता है। 28 करोड़ शेयर ही हमें यहाँ पर देखने को मिलता है ट्रेड किए गए, तो ये काफ़ी पॉजिटिव नंबर यहाँ पर हमें नज़र आ जाता है। और वही अगर हम देखें तो यहाँ पर जो पावर इंडेक्स है वो भी काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ रहा है। और वही अगर आप देखो जो स्टॉक है उसमें 67% लोग कल के लिए पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं। 67% लोगों की ओर से स्टॉक में पॉजिटिव रेटिंग दी जा रही है कल के लिए। इन लोगों की ओर से यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बाय करने के लिए कहा जा रहा है और सिर्फ और सिर्फ 33% लोग ही है जो स्टॉक में सेल करने के लिए भी कह रहे हैं। तो इन कुछ पॉजिटिव नंबर्स के ऊपर आपको फोकस रखना है। ये नंबर जो है काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट है, ठीक है गाइस। आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे इसके लेवल्स की। कल हमें किन पॉइंट्स के ऊपर ध्यान रखना है, आ, किन लेवल्स के ऊपर हमें फोकस करना चाहिए, तो इन लेवल्स के ऊपर भी हम ध्यान रखते हैं। तो शेयर में अगर आप देखोगे तो एक परफेक्ट लेवल क्रिएट हो रहा है, काफ़ी शानदार लेवल यहाँ पर बन रहा है और इस लेवल को हम कहेंगे एक बुलिश लेवल, बुलिश पैटर्न यहाँ पर क्रिएट हो रहा है। और यहाँ पर अगर देखें इस लेवल, इस लेवल को कहते हैं पॉल एन।
Flag type pattern, pole and flag type pattern यहाँ पर क्रिएट हो रहा है गाइस। यहाँ पर बिल्कुल स्टॉक में अच्छी तेजी रही, स्टॉक में एक बड़े मोमेंटम रहे, फिर उसके बाद स्टॉक अगर देखें साइडवेज यहाँ पर रहा। साइडवेज रहने के साथ साथ ही अगर आप देखोगे तो स्टॉक में कहीं ना कहीं एक proper falling wedge type pattern यहाँ पर बन रहा है, एक proper falling wedge type pattern यहाँ पर बन रहा है, जो बिल्कुल यहाँ पर स्टॉक में ये इंडिकेट करता है कि आप आने वाले ट्रेडिंग सीजन के लिए भी पॉजिटिव रहो, बुलिश रहो, क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल एग्जैक्टली यहाँ पर वही पैटर्न है pole and flag type pattern. और यहाँ पर आप अंदाज़ा लगा सकते हो pole and flag type pattern में होता क्या है, जिस तरीके से जो पॉल क्रिएट होता है, जिस तरीके से पॉल में जितने रिटर्न हमें देखने को मिलते हैं, यहाँ पर अगर देखें यहाँ पे ग्यारह रुपये के अराउंड तक के रिटर्न है, तो वैसे ही रिटर्न हमें आगे भी देखने को मिल सकते हैं। वैसे ही रिटर्न यहाँ पर भी हमें ग्यारह रुपये के अराउंड तक के देखने को मिल सकते हैं। इस चीज़ के ऊपर भी आप यहाँ पर फोकस कर सकते हो। ग्यारह रुपये के अराउंड तक की एक अच्छी तेज़ी हमें देखने को यहाँ पर मिल सकती है अगर यहाँ से ब्रेकआउट मिलता है तो। ब्रेकआउट के बाद एक बड़ा मोमेंटम यहाँ पर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, एक बड़ी तेज़ी यहाँ पर अगर देखें फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न के ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, एक अच्छी तेज़ी यहाँ पर हमें देखने को मिल सकती है। तो बिल्कुल आप यहाँ पर भी पॉजिटिव रहो। वही पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर अगर हम बात कर लें तो स्टॉक में बिल्कुल लेवल ब्रेक हुए हैं काफ़ी अच्छे तरीके से। और यहाँ पर अगर आप देखोगे ऊपर की जो लेवल है, इस लेवल से भी स्टॉक में गिरावट देखने को हमें मिलती है। और वही देखो तो इसी लेवल को इसने ब्रेक किया यहाँ से और बिल्कुल एक अच्छी तेज़ी हमें देखने को यहाँ पर मिली। और वही अगर आप देखो तो यहाँ पर वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी वही चीज़ हमें देखने को मिलती है। काफ़ी शानदार तरीके से लेवल्स यहाँ पर ब्रेक हुए हैं, काफ़ी तगड़े तरीके से यहाँ से भी स्टॉक डाउन साइड की ओर आया, यहाँ से आया और यहाँ से ब्रेकआउट के बाद शेयर ऊपर की ओर जा रहा है। तो लेवल काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर ब्रेक हुआ है। तो आने वाले टाइम में अगर फीब लेवल देखें तो यहाँ पर फीब जोन के हिसाब से क्या हमारे टारगेट हो सकते हैं, क्या टारगेट होने चाहिए, उस पर अगर हम एक नज़र डालें तो यहाँ पर आप देखोगे तो जो टारगेट नज़र आता है, जो हमने pole and flag type pattern के ब्रेकआउट के बाद वाला टारगेट की हमने बात की, एग्जैक्टली वही टारगेट हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर देखें 1.6, 1.618 के अराउंड तक का ये फीब लेवल है और ये 91 के अराउंड तक जा रहा है, जो हमारा टारगेट अभी हमने बताया था पॉल एंड फ्लैग टाइप पे ब्रेकआउट के बाद। तो एग्जैक्टली ये पैटर्न हमें देखने को यहाँ पर मिल रहा है, ये टारगेट हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर आप उम्मीद रख सकते हो कि एग्जैक्टली जो pole and flag type pattern है, तो जो pole and flag type pattern है उसका ब्रेकआउट प्लस यहाँ पर फीब का ब्रेकआउट, तो यहाँ पर फीब जोन जो है वो भी पॉजिटिव है। और साथ ही डाउन साइड की ओर भी अगर आप देखोगे, डाउन साइड की ओर भी अगर आप देखते हो तो स्टॉक में 0.5 का फीब जोन आप देख सकते हो। यहाँ पर आप देखो, मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर तो 0.5 का जो है फीब जोन है, एक इंपॉर्टेंट फीब जोन है, और यहीं पर अगर आप देखोगे ये सपोर्ट ले रहा है और सपोर्ट लेके यही से स्टॉक में एक बड़े मोमेंटम हमें देखने को मिल सकते हैं। 0.5 के फीब जोन पर सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक में एक बड़ी तेजी यहाँ पर आ रही है। एग्जैक्टली यही चीज़ें हमें पॉजिटिव बना रही है एनएचपीसी में, तो यहाँ पर आप पॉजिटिव रह सकते हो। सो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना, और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो इसका एक बार एनालिसिस कर लेना। साथ ही और एक चीज़ मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ टाटा के बारे में। तो टाटा ने यहाँ पर अगर देखें बिल्कुल पाँच पाँच सालों के लिए राइट ले लिया है आईपीएल के, आईपीएल का। और यही अगर देखें टाटा आईपीएल पाँच सालों के लिए आप नाम सुनने वाले हो और लगभग ये ढाई करोड़, ढाई हज़ार करोड़ के अराउंड तक का होने वाला है, जो काफ़ी बड़े नंबर है। तो इसको लेकर भी आप पॉजिटिव रह सकते हो। तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर करना, वहाँ पर मैं अपडेट डालते रहता हूँ। तो thank you.